नमस्कार, welcome to StudyIQ। मैं हूं PrashantDhawan। आज के समय पाकिस्तान होस्ट कर रहा है sco summit, मगर लग ही नहीं रहा कि पाकिस्तान sco summit होस्ट कर रहा है। सारी अटेंशन आप अगर देखोगे ना सिर्फ इंडियन मीडिया की, pakistani मीडिया, ग्लोबल मीडिया, सबकी है भारत के विदेश मंत्री पर। यहाँ पे आप देख पाओगे इंडिया के विदेश मंत्री आज के समय पाकिस्तान में है, इनका इस तरीके से welcome किया गया पाकिस्तान में और इस विजिट को कहा जा रहा है कि ये हिस्टोरिक विजिट है। नौ साल के लंबे गैप के बाद फाइनली हम देख रहे हैं कि एक इंडियन फॉरेन मिनिस्टर पाकिस्तान की धरती पे है।
और इस वक्त आप देख रहे हैं कि भारतीय वज़ीर ख़ारजा जो हैं वो भी पहुंच चुके हैं इसमें शिरकत के लिए। भारतीय वज़ीर ख़ारजा सुब्रमण्यम जयशंकर कौंसिल इजलास में शिरकत के लिए पहुंचे हैं। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने उनका इस्तकबाल किया है।
बिल्कुल, इस वक्त हम ताज़ा तरीन मनाजिर आपके साथ शेयर कर रहे हैं। भारतीय वज़ीर ख़ारजा सुब्रमण्यम जयशंकर के साथ इस वक्त वज़ीर आज़म मुसाफ़ा कर रहे हैं।
और मुझको यहाँ पर एक बात क्लियर करनी पड़ेगी, हो सकता है कि आप में से कई लोगों ने ऐसे आर्टिकल पढ़े हो जहां पर यह लिखा है कि Jaishankar attends dinner hosted by Pak PM. देखिए हेडलाइंस ऐसी आ रही है कि पाकिस्तान के पीएम ने डिनर होस्ट किया है, जयशंकर साहब वहां पे गए। देखो ये जो डिनर है ये एससीओ के सभी मेंबर्स के लिए है और जो सारे मेंबर्स हैं एससीओ के, इनकी लिस्ट आपके सामने है। टोटल दस देश हैं एससीओ में। तो अगेन यहाँ पे हम Belarus, China, Russia, Tajikistan, Iran, इन सब कंट्रीज की बात कर रहे हैं। कहीं से भी ये अज्यूम मत कर लेना कि अगर हेडलाइन आ रही है कि Jaishankar attends dinner hosted by Pak PM, तो अब तो देखिए इंडिया पाकिस्तान के रिलेशंस में कुछ इंप्रूवमेंट आएगी। जो चैंपियंस ट्रॉफी पाकिस्तान होस्ट करने वाला था, क्या पता इंडिया मान जाए, इंडिया की क्रिकेट टीम जाएगी पाकिस्तान में, कुछ नहीं होने वाला। इंडिया पाकिस्तान रिलेशंस के पर्सपेक्टिव से अगर मैं बात करूं तो कोई यहाँ पे प्रोग्रेस नहीं हुई है। और इंटरेस्टिंग बात देखिए, चाइना इसी बात को लेकर बहुत ज्यादा गुस्सा है कि इंडिया एससीओ के समिट में पार्टिसिपेट तो कर रहा है, मगर डॉक्टर s jaishankar को क्यों भेजा। यहां पर आप देख पाएंगे आर्टिकल, कई चाइनीज कमेंटेटर्स हैं, कई सरकारी कमेंटेटर्स हैं, वो इस बात को लेकर गुस्सा है कि देखिए एससीओ शंघाई कॉर्पोरेशन ऑर्गेनाइजेशन का जो समिट पाकिस्तान होस्ट कर रहा है ना, ये देखिए हेड ऑफ गवर्नमेंट समिट है। मतलब कि इंडिया की तरफ से इंडिया को पीएम मोदी को भेजना चाहिए था यहाँ पर, क्योंकि चाइना की तरफ से इनके विदेश मंत्री नहीं गए, इनके प्रीमियर गए हैं। इधर आप देख पाओगे आर्टिकल, पाकिस्तान के प्रधानमंत्री और चाइना के जो प्रीमियर है, जो आप कह लीजिए वहां पे प्राइम मिनिस्टर की जो पोस्ट है उसको वो लोग प्रीमियर कहते हैं, शी जिनपिंग उनके प्रेसिडेंट हो गए। जिस तरीके से द्रौपदी मुर्मू जी हैं भारत में, शी जिनपिंग है चाइना में। और फिर अगर पीएम की बात करें तो जिस तरीके से इंडिया में है मोदी जी, चाइना में आज के समय है ली क्वियांग। तो ली क्वियांग बिल्कुल गए हैं पाकिस्तान, इन्होंने ग्वादर इंटरनेशनल एयरपोर्ट को भी इनॉग्रेट किया है इन पाकिस्तान। और चाइना एससीओ को आज के समय ग्लोबल स्टेज पर बहुत ज्यादा प्रमोट कर रहा है और चाइना के लोग इस बात को लेकर गुस्सा है कि पीएम मोदी ने ना आकर अपने विदेश मंत्री को भेज करना एससीओ की जो इंपॉर्टेंस है ग्लोबल स्टेज पर यह काफी कम कर दी। और ये बात सिर्फ मैं नहीं कह रहा, आप चाइना का जो सोशल मीडिया उधर आप देखोगे, स्पेशली जो बाइडू के आर्टिकल्स है वहां पे आप देखोगे कई जगह ये बात लिखी जा रही है कि एक बहुत ही रेयर विजिट तो है from India's foreign minister to Pakistan, but China चाहता था कि इस समिट को पीएम मोदी खुद अटेंड करे। और China में जो ये फीलिंग है ना कि इंडिया एससीओ को उतनी इंपॉर्टेंस दे नहीं रहा, इसका एक बड़ा रीजन ये भी है कि इससे पहले 2023 में जब sco summit भारत को होस्ट करना था, इंडिया ने देखिए फिजिकली समिट होस्ट नहीं किया, सभी कंट्रीज को कहा कि वर्चुअल समिट कर लेते हैं, अपने अपने देशों में बैठिए, वर्चुअली एक वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए कुछ ही घंटों में ये पूरा समिट निपटा लेंगे। और अगर यहाँ पे आपका सवाल ये है कि क्या इंडिया जेन्युइनली इंटरेस्ट खो रहा है, इंडिया इतना इंटरेस्टेड नहीं है शंघाई कॉर्पोरेशन ऑर्गेनाइजेशन में, तो इसका आंसर होगा हाँ। ये बात भारत के कई जियोपॉलिटिकल थिंकर्स लिख चुके हैं। फॉर एग्जांपल ब्रह्मा चलानी ने रिसेंटली इस पर एक आर्टिकल लिखा था। इन्होंने ये कहा था कि इंडिया ये देख रहा है कि एससीओ में ऐसे देश हैं जिनके ऑब्जेक्टिव्स, जिनके ग्लोबल एम वो भारत के साथ मेल नहीं खाते। ये तो भारत का आम जनमानस भी कह देगा कि एक ऐसा ग्रुप जहां पर ईरान हो, जहां पर China हो, जहां पर पाकिस्तान हो, I mean Russia एक अलग कंट्री है, रशिया के साथ कई जगह हमारे इंटरेस्ट मेल खाते हैं, बट इन तीन कंट्रीज के साथ और बाकी कई कंट्रीज के साथ भी ना इंडिया का कोई ऐसा नहीं है कि बहुत ज्यादा डीप इंटरेस्ट है और लॉन्ग टर्म हमारी स्ट्रेटेजिक थिंकिंग है एक साथ। तो इंडिया को इतना ज्यादा इंसेंटिव लगता नहीं है कि हम यहाँ पे टाइम क्यों इन्वेस्ट करें, क्यों हम भव्य एससीओ का समिट होस्ट करें जिसमें हम करोड़ों रुपए खर्चेंगे फॉरेन लीडर्स की सेफ्टी के लिए, इनका welcome होगा और फिर पीएम मोदी खुद जाए पाकिस्तान में एससीओ का समिट अटेंड करने के लिए। तो यहाँ पर इंडिया ने दो मैसेज भेजे हैं। पहली बात तो एक ऐसा समिट जिसकी साइडलाइंस पर पाकिस्तान China की अलग से मीटिंग होती है और कश्मीर इशू का मेंशन किया जाता है जो इस बार समिट में किया जा रहा है। यहाँ पे आप देख पाओगे पाकिस्तान China के जो पीएम है इन्होंने कश्मीर को लेकर एक जॉइंट स्टेटमेंट दी है sco summit की साइडलाइंस पर। अब ऑब्वियसली ये इंडिया के लिए खराब है। इंडिया का ऑब्जेक्टिव अभी के लिए ये है, एससीओ हमारे लिए अब इतना इंपॉर्टेंट रहा नहीं, इंडिया हैज लॉस्ट इंटरेस्ट, मैं ये नहीं कहूंगा is losing interest, India has lost interest. हमारा कुछ खास अभी इंटरेस्ट है नहीं एससीओ में। मेन फोकस ये है कि जो हाल एससीओ का हुआ है ब्रिक्स का वो हाल ना हो जाए। ब्रिक्स ग्रुप में मैं आपको बता दूं इंडिया पाकिस्तान की एंट्री ब्लॉक कर सकता है, क्योंकि ब्रिक्स ग्रुप में कंसेंसस की पॉलिसी है। ये नहीं है कि वोटिंग के हिसाब से होगा कि 10 में से 8 मेंबर्स ने कहा कि पाकिस्तान की एंट्री होनी चाहिए तो एंट्री हो जाएगी। कंसेंसस में अगर एक ब्रिक्स कंट्री ने भी ये कह दिया कि इस देश की एंट्री नहीं होनी चाहिए तो उस कंट्री को ब्रिक्स में China, रशिया या कोई भी कंट्री नहीं डाल पाएंगे। तो ओवरऑल मैं कहूंगा ये समिट काफी इनफेक्टिव है, कोई बड़ा यहाँ पे एग्रीमेंट ट्रेड को लेकर या सिक्योरिटी को लेकर साइन नहीं होने वाला। जयशंकर साहब ने एक बड़ी स्टेटमेंट यहाँ पे और ये दे दी है कि if activities characterised by terrorism trade won't be encouraged. तो ये बात इंडिया ने ओपनली पाकिस्तान China दोनों के सामने कह दी है कि आतंकवाद को टॉलरेट नहीं किया जाएगा, cooperation must be on mutual respect, जो हमेशा की तरह इंडिया कहता है। और यहाँ पे ये कहीं से अज्यूम मत कर लीजिएगा कि इंडिया पाकिस्तान के रिलेशंस बेहतर होने वाले हैं। और अगर आप सोच रहे हैं कि क्या पॉसिबिलिटी है कि इंडिया एससीओ छोड़ भी दे, जी हाँ, एक पॉसिबिलिटी बनी हुई है। अगर मान लीजिए कल को चाइना ताइवान पे आक्रमण करता है, उस केस में हो सकता है कि इंडिया एससीओ से बिल्कुल विड्रॉ भी कर ले। अभी भी आप अगर देखो तो इंडिया की जो पार्टिसिपेशन है बहुत ज्यादा लिमिटेड है। इंडिया बस एक टोकन पार्टिसिपेशन यहाँ पर कर देता है हर साल की। आई वोंट बी सरप्राइज कि बहुत लंबे समय के बाद इंडिया एससीओ में ना रहे। ब्रिक्स ऑल टुगेदर अलग है, ब्रिक्स एससीओ को कंफ्यूज मत कर लीजिएगा। BRICS is a very different group all together. But जब तक एससीओ को एक प्रॉपर दिशा नहीं मिलती, इस ग्रुप को एक प्रॉपर स्ट्रक्चर तरीके से रीजन की बेहतरी के लिए इस्तेमाल नहीं किया जाता ना, India will not be interested in.
महीने में जो है ना पिछले कुछ दिनों की अगर बात की जाए तो ये चीज़ें जो है प्रेडिक्ट की जा रही थी कि भाई पाकिस्तान जो है वो शायद जो है sco summit जो है वो होस्ट ना कर पाए, क्योंकि उसकी वजह ये थी पाकिस्तान में होने वाले जो है प्रोटेस्ट जो इस्लामाबाद में हो रहे थे। लेकिन मैं कहूँगा कि भाई जो प्रोटेस्ट हो रहे थे, जो प्रोटेस्टर थे उनकी मैं कहूँगा कि भाई यहाँ पर थोड़ी जो है वो समझदारी है कि उन्होंने इस एक इम्पोर्टेंट इवेंट के बीच जो है ना अपने प्रोटेस्ट जो है वो विड्रॉ कर लिए हैं। नो डाउट sco summit पे जो है वो आपको काफ़ी ज़्यादा जो है वो खर्चा करना पड़ता है, डिफरेंट कंट्रीज़ के जो है वो नुमाइंदे जो है वो आते हैं और जो एक डिटेल जो चीज़ें होती हैं वो तो आपको बाद में ही पता चलती है, लेकिन मेरा ख्याल है कि कंट्रीज़ के मेंबर्स का मिलना जो है ना वो बहुत ज़्यादा जो है वो ज़रूरी है। इस टाइम बेशक इंडिया और पाकिस्तान के जो रिलेशन है वो एक सर्द बक्से में आपको जो है वो नज़र आते हैं कि बातचीत उस तरह नहीं हो रही, आपको जो है रिलेशन उस तरह नज़र नहीं आ रहे, लेकिन मेरा ख्याल है कि वो जो एक सर्द।
उफ यार, मैं तो सोच रहा था कि कुछ चेंजेस आएंगी, बट उन्होंने बड़ा क्लियर कट अपना वो मतलब वो हाँ कि भाई इसमें वो कोई ट्रेड वगैरह या मतलब कोई टेररिज्म वगैरह पे बात नहीं, क्योंकि उनका वो जो एम ना इंडिया का वो थोड़ा डिफरेंट है I guess, क्योंकि वो कह रहा है कि हमारा मतलब पाकिस्तान, चाइना और ईरान से कोई इतना खास है नहीं, लगाव नहीं, क्योंकि हमारा जो वो जो सोचते हैं वो बड़ा डिफरेंट है।
हम्म। पॉइंट ऑफ व्यू बताया। हम्म, कुछ भी नहीं है ऐसा। हाँ। मैच नहीं किया सारा हाँ। बिल्कुल बिल्कुल ऐसे।
तो हाँ, रशिया का उन्होंने कहा है कि रशिया के साथ हमारी ट्रेड वगैरह चलती रहती है, क्योंकि रशिया से क्रूड ऑयल वगैरह आता है, फिर आपको पता है वो वेपन्स वगैरह भी खरीदते और बेचते हैं, तो उनका जरा थोड़ा स्टोरी डिफरेंट है। बट ये मुझे वाकई लग रहा है कि इंडिया मतलब जस्ट वो ना अपना एक मतलब वो आदमी बेचते हैं और मतलब पूरा करने के लिए कि यार नहीं एक रिक्वायरमेंट रिक्वायरमेंट के तौर पे हम किसी ना किसी को एक बेचते हैं।
हाँ। हाँ। हम्म। बट वो ओवरऑल कोई इंटरेस्ट नहीं है उसमें इतना
बट ये है कि हाँ
और
कोई खास।
यार मुझे।
वो कह रहे हैं कि बहुत जल्द।
जनाब ये एससीओ की सबमिट हो रही है, समिट हो रही है और बहुत सारे देश आए हुए हैं पाकिस्तान में। और मतलब काश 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 के मामलात सेट होते, काश के ऐसे ताल्लुकात होते इंडिया पाकिस्तान के कि कोई ना कोई ट्रेड वाला मामला होता, लेन देन वाला मामला होता। अभी क्या कहते हैं अपना राजनाथ इनके एक वो हैं डिफेंस मिनिस्टर, उन्होंने कहा था कि पाकिस्तान जो है ना एक दो बिलियन लोन ले रहा है आईएमएफ से और हम लोग आठ बिलियन की इन्वेस्टमेंट कश्मीर में कर रहे हैं। मतलब पाकिस्तान को लोन चाहिए आईएमएफ से, जिसकी वजह से आईएमएफ बहुत ज़्यादा सूद लगा रहा है और सूद लगाने के साथ साथ शर्तें भी लगा रहा है कि आपको ये और ये ये चीज़ें करनी है, आवाम के साथ इतना टैक्स बढ़ाना है। हमारे यहाँ महंगाई क्यों बढ़ती जा रही है?
कि लोन लिया जा रहा है बार बार, इस वजह से।
इसी के साथ यार वीडियो खत्म। तो ये था यार गाइस सारा सीन देखा जाए तो वाकई इंडिया इतना इंटरेस्टेड नहीं है, ये चीज है, ये चीज दिखती भी है।
और यार अगर मैं एक बात बोलूं ना, देखो पाकिस्तान के लिए ये मीटिंग बहुत इंपॉर्टेंट थी।
हाँ हाँ हाँ, हमारे लिए ऐसे कि आप लोगों के लिए जिस तरह जी ट्वेंटी की मीटिंग थी भाई।
पाकिस्तान को पाकिस्तान को पाकिस्तान को ये मतलब नहीं है कि भाई इससे आगे क्या होगा, क्योंकि मैंने अक्सर बहुत सारी मीटिंग का देखा, उसका मसला का हल कोई नहीं निकलता।
हाँ हाँ हम्म, हाँ हाँ
तो आप इसमें मीटिंग कर लेते हैं लेकिन उसका मेन वो हल नहीं निकला जिस तरीके से निकलना चाहिए।
हम्म, हाँ
चाहे सार्क को देख लो, चाहे एससीओ को देख लो, चाहे कोई भी।
हम्म,
लेकिन पाकिस्तान का ये फायदा था इसमें कि यार किसी तरीके से जो है ना एक मंच इकट्ठा हो जाए, देश आ जाए, क्योंकि बहुत टाइम से काफी कंट्रीज नहीं आए, इसमें कोई डाउट नहीं है यार।
देश आ जाए इधर। हाँ हाँ, मतलब पाकिस्तान में कुछ नहीं हो रहा था बिल्कुल।
पाकिस्तान के लिए ये बेहतर था। चाइना क्यों गुस्से में? क्योंकि शंघाई एससीओ ये है ही उसी की, मतलब उसी ने स्टार्ट किया था सारा कुछ ना शाम ने।
हाँ हाँ, नाम में ही शंघाई है ना।
चलो जी, वीडियो खत्म हो गई भाई, इंटरेस्टिंग थी वीडियो। और डॉक्टर साहब का भाई बड़े अच्छे अंदाज में स्वागत किया और हमारे भाई साहब
हमारे मेहमान थे, करना नहीं था और बनता भी था।
हाँ, बोले भी वो बड़ा अच्छा है, निकला दस मिनट बोले निकला।
प्राइम मिनिस्टर प्राइम मिनिस्टर के साथ मिले भी। और जो स्टांस इंडिया का था एससीओ की मीटिंग में आने से पहले, आने के बाद भी वही स्टांस इंडिया का दिखा। जो डॉक्टर साहब की स्पीच थी उसमें उन्होंने यही बोला कि भाई दहशतगर्दी के साथ कोई टॉलरेंस नहीं होगी, जब तक दहशतगर्दी खत्म नहीं होगी कोई ट्रेड नहीं होगा। सही बात है भाई, उनका स्टांस जो है वो सही है।
भाई उसने एक चीज ये भी मस्ट, उसने कहा कि कोऑपरेट तब तक नहीं हो सकता, मैं किसी एक को एससीओ के बाकी जो स्टेट में थे किसी एक को नहीं कहता कि ब्लेम करता कि ये टेररिज्म ग्रुप को ये कर रहा है वो कर रहा है। हमें मिलजुल कर ये टेररिज्म एक्टिविटी खत्म करके अपनी ट्रेड को एशिया में एक्सटेंड करना चाहिए, लेकिन उसका अच्छा स्टैंड था।
वो तो।